आपको दिखाता हूँ तो सबसे पहले हमें ये डिजल पम से इसका ये एलंग की खोल लेना है और इसके बाद ये जो एंजिन है हमें डिजल पम की और यानिक इसको ऐसे सीधा गुमाना है इस तरह से डिजल पम की और हमें ऐसे सीधा गुमाना है उसके बाद ये एक नमर के लाटा है ये किलोस का एंजिन है तो सबसे पहले हमें इसको सेट करना है तो ये वाला ये प्लंजर ये एकोराइट बॉडी लेवर होना चीए ये जो आप देख रहे है ये वाला पिश्टन ये इसका प्लंजर तो इस तरह से हमें यहाँ पर चेक करना है ये पिश्टन टॉप पर है तो इस तरह से हमें अंदाजर लगाना है की ये पिश्टन कमप्लेट्टी टॉप पर है या नहीं ये एकड़म आसान और इजी तरह इजी तरीका में आपको दिखा रहा हूँ तो अभी ये देख सकते हैं एंजिन गुमाया ये नीचे के और यानि ये डाउन हो चुका है तो इस तरह से नीचे जाने के बाद वापिस उप्पे आना चीए तो ये प्लंजर भी जैसे गुमायेगे नीचे जाएगा उसके बाद उप्पे आएगा ऐसे सीड़े एंजिन गुमाने पर ये नीचे जाने के बाद उप्पे के और आना चीए तो अभी ये एंजिन को हम गुमाते हैं और आपको दिखाते हैं तो अभी ये एंजिन को आप देख सकते हैं इस तरह से हमें गुमाना है गुमाओ एज़ाद और गुमाओ और और गुमाओ ढूरा हाँ गुमाओ हाटो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कम्प्लेट बॉडि लेवर ये वाला लास वाला प्रणजर आप देख सकते हैं तो ये नीचे के वर डबड़ा है आप देख सकते हैं तो इस तरह से ये नीचे जाने के बाद उप्पे के वर आना चीए यानि इसका पूरा राउन हमें गुमाना है सीडे तो अब ये नीचे जा रहा है आप देख सकते हैं गुमाने पर है जाज गुमाँ हाँ गुमाँ तो देख सकते हैं अब ये नीचे के और डब रहा है तो अभी ये आइश्टा-ाइश्टा से वापिस देख सकते है यहाँ पर ये पिस्टन जैसे उपए याने के टॉप पर आएगा तो यहाँ पर ये प्लंजर भी कम्प्लेट एकोराइट बोडी लेवर आप देख सकते है यहाँ पर तो ये अभी कम्प्लेट बोडी लेवर हो चुका है आप देख सकते है यहाँ पर तो अभी ये बोडी लेवर है याने ये टॉप पर आ चुका है तो ये वाला पिस्टन कम्प्लेट टॉप पर आई जाता ह यह लास वाला देख सकते है अभी यह complete top पे है तो अभी हम इसको set करना है और इसका जो inlet है इसको मैं 0.10 mm पे set करता हूँ और जो exhaust है उसको मैं 0.12 पे set करता हूँ मुझे और mystery का पटा नहीं लेकिन मेरा अंडाज कुछ इस तरह से है मैं इसी तरह से tap it को setting करता हूँ तो सयद आप समझ गए कि इसको कैसे हमें engine को गुमाना है और piston को कैसे top पे लेना है और plunger को भी कैसे हमें top पे लाना है तो यह एकड़म आसान टड़ी का दोस्तो इस तरह से इसको nozzle निकाल लेना है और ऐसे कोई page करशिया डाल के हमें check कर लेना है कि यह top पे आया भी है या नहीं तो देख सकते हैं यह inlet है तो इसको मैं 0.10 पे set कर रहा हूं तो यह tap it gate और यह एकड़ोस का जो है इसको मैं 0.12 पे मैं एकड़ोस करता हूं देख सकते है डानों में for तो अभी मैं इसको set करता हूं यह एकड़ोस को तो जोस्तो गर यह वीडियो आपको पसंद आये तो ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाईयों में share करना न बूले और ऐसे वीडियोस के लिए जोस्तो एक subscribe एक like और एक share तो बनता ही है और हमें comment करके ज़रूर बटाना कि आपको यह वीडियोस कैसी लगी तो इस तरह से हमें इसको यह tap it gate को फसा लेना है और एकड़म हलके से ना ज़्यादा tight ना ज़्यादा loose इस तरह से यह काम करना चाहिए देख सकते एकड़म easy तो अभी यह complete है मैं इसको लॉक करता हूँ दोस्तो यह gauge एकड़म easy यहाँ पर work होना चाहिए इस तरह से देख सकते हैं अभी कस लो इसको fully है जाए कसो यह उत्याद दो यह करूएम